तीन बार IPL का खिताब जीट चुकी CSK के लिए इस सीजन में भी चुनौतियां कम नहीं है टोर्नमेंट शुरू होने से पहले टीम के 13 सदस से COVID-19 पॉजिटिव पाए गए थे और स्तोरेश रहना नजीक कारणो से UAE से वापस भारत लौट चुके हैं यह चुनौतिया तो थी ही लेकिन दोनी के सामने कुछ और ऐसी चुनौतिया हैं जिससे निपटना आसान नहीं होगा IPL के इस सीजन में सभी की निगाहे महेंदुर सिंग दोनी पर होंगी लेकिन यहाँ पर एक समस्या है दोनी खुद इस बार एक साल से जादा समय के बाद कुर्केट के मैदान पर उतरेंगे ऐसे में परफॉर्मिंस को बनाए रखना आसान नहीं होगा CSK ने हमेशा सही ठोस शुरुआत पर भरोसा किया इसके बाद सुरेश रेना नमबर तीन पर लगातार अच्छा प्रदर्शन करते आ रहे थे लेकिन रेना का टीम में नहीं होना किसी बड़ी कलजोरी से कम नहीं है रेना के लावा टीम में कोई और बाय हाथ का बड़ा बल्लेबाज नहीं है इसी तरह अनुभवी स्पिनर हर्बजन सिंग भी इस टोनामेंट में नहीं खेलेंगे जिससे की टीम का संतुलन थोड़ा प्रभावित होगा हर्बजन के अलावा टीम में कोई और आफ स्पिनर है ही नहीं टी ट्वेंटी क्रिकेट में लेग स्पिनर काफी सफल माने जाते हैं और जब एक टीम में पांच लेग स्पिनर हो तो अंदाजा लगाया जा सकता है कि UAE में धीमे विक्टो पर आखिर क्या कमाल हो सकता है नियूस तक दियोरो